आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो इसमें बोल रहा है एक ray of light है, वो इस इंटरफेस पे, यहाँ पे एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है या ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमको 1.5 गिवन है और एयर का वन होता है। ये गिवन इन्फॉर्मेशन होती है, पता होना चाहिए कि एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है। तो बोल रहे हैं इसको 30 डिग्री पे हमने इंसिडेंट कराया, ओके। तो 30 डिग्री पे इंसिडेंस मतलब कि ये रे नॉर्मल के साथ 30 डिग्री बना रही है। तो उसके बाद बोल रहा है कि रिफ्रैक्ट करी होगी ऑब्वियसली, तो पूछ रहा है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होगा, ओके। तो अब इसको हम निकाल लेते हैं स्नेल्स लॉ से। अगर हम स्नेल्स लॉ लगाएं तो वो होता है N A into sine I is equal to N G into sine R. अब एन ए हमको पता है वन है, ये हो गया साइन थर्टी, आई थर्टी है, नॉर्मल ग्लास हमको वन पॉइंट फाइव गिवन है, one point five into sine R. Sine thirty होता है वन बाई टू और वन पॉइंट फाइव होता है three by two sine R. तो इससे हमारा साइन आर आ गया वन बाई थ्री, ठीक है। और sine inverse one by three हमको पता है नाइनटीन पॉइंट फोर सेवन डिग्री पे होता है। तो हमको एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन निकालना था, वो आया हमारा 19.47 डिग्री। ये था हमारा आंसर। होप आपको कोई दिक्कत ना हुई हो।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।